पुलिस को चुप रहने की आदेश भी तुम ही देते हो, और फिर जिनको मारा जाता है, जिनके खिलाफ होती है, वो मुसलमान ही हैं। उन्हीं मुसलमानों के खिलाफ फिर आप तो मुकदमे भी करते हो, उनका भी एनकाउंटर भी करते हो, उनके मदरसों की भी जांच करते हो। वो जबरदस्ती, अच्छा ऐसा मैं देख लूंगा तुझे, जान से मार दूंगा अगर ऐसे हुआ तो। मतलब ये जो चीजें हो रही हैं यार, ये सुप्रीम कोर्ट का तरीका नहीं है कि बिना सरकार के आदेश के। सही बात है कि वो आदेश लिखित में नहीं होगा, कोई लोग जा रहे हैं तो उन्हें सरकार रोक क्यों रही है? सरकार को डर किस बात का है? हजारों की संख्या में एनकाउंटरों के खिलाफ जो है मुकदमे सुप्रीम कोर्ट में और हाई कोर्ट में पड़े। हमारी छोड़ो, सुप्रीम कोर्ट के जजेस का कमेंट देखो। इस पूरे मामले को डाइवर्ट करने की कोशिश है। अब क्योंकि इन खुलासे के बाद ये जो दोनों लड़के गिरफ्तार किए गए हैं, जिन्होंने खुलासा किया कि दो घंटे का टाइम पुलिस ने दिया था, एक पत्ते को पकड़ रहे हो, इस घिनौने अपराध की जो जड़ है उससे क्यों नहीं पकड़ लो आप? मैं लिख के दे रहा हूं, दावे के साथ लिख के दे रहा हूं, जिस दिन yogi सरकार बदलेगी, भाजपा सरकार बदलेगी, वो तमाम अधिकारी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Forum4, मैं हूं प्रभात। और बहराइच हिंसा को लेकर के जिस तरीके से आ, सुप्रीम कोर्ट में मामला पहुंचा बुलडोजर एक्शन को लेकर के, और हाई कोर्ट में इससे पहले हाई कोर्ट ने रोक लगाई और फिर सुप्रीम कोर्ट ने, आ, इससे एक तमाम सवाल भी खड़े होते हैं। जिस तरीके से पहले एनकाउंटर करके वाहवाही लूटी जा रही थी उस चीज़ को लेकर के भी, और उसके बाद बुलडोजर एक्शन पर भी, और कड़े शब्दों में कोर्ट ने फटकार लगाई है किन नियमों के तहत बुलडोजर एक्शन चला जा रहा है सुप्रीम कोर्ट के कहने के बावजूद। तो इन सब मामलों को लेकर के ही बात करने वाले हैं। हमारे साथ हैं सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट भानु प्रताप सिंह जी। बात करेंगे सर, कैसे देखते हैं इस मामले पर? आप कहीं ना कहीं yogi सरकार पर प्रश्न चिन्ह खड़े हो रहे हैं कोर्ट से भी, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट से।
नहीं, केवल अकेली ये बात नहीं है कि अब ये बहराइच वाले मामले में हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट से बुलडोजर को लेके प्रश्न खड़े हो। बेसिकली है क्या, ये एक बहुत ही गंदी और घिनौनी मानसिकता yogi प्रशासन की, yogi सरकार की और भाजपा सरकार की बन चुकी है। और वो अपनी गुंडागर्दी, मैं यही शब्द इस्तेमाल करूंगा, गुंडागर्दी खुलकर जो है दिखा रहे हैं। केवल बुलडोजर ही नहीं, जैसे मैंने पहले भी कहा था कि भाई जिस दिन ये सारी घटना हुई, चले उस दिन तो ठीक, उसके बाद अगले दिन पुलिस क्या कर रही थी, कैसे इतनी सारी दुकानें वहां पर जल गईं। और उससे भी अब जो मतलब गंभीर चीजें जो सामने आ रही हैं, केवल एक बुलडोजर नहीं, बुलडोजर चलाना तो पूरी तरह से गैर कानूनी है, गैर कानूनी कह रहा हूं, और गैर कानूनी भी नहीं, मैं कहूंगा कि ये बहुत ही घिनौना, बहुत ही भयानक अपराध भी है कि अगर मान लेते हैं कि अपराध किसी एक व्यक्ति ने किया है और उसके घर को गिरा देना तो उसके परिवार का कौन सा दोष है? क्या आपने कभी देखा है कि माना किसी ने खून किया हो और सजा उसके साथ साथ उसके पिता को, उसकी माँ को, उसके भाई को, उसके बेटे को, उसकी बेबी को, उसकी बहन को, उसकी बेटी को, उनको हुई हो? ऐसे कभी होता है क्या? या माने कि कहीं किसी में कोई झगड़ा हुआ, किसी ने किसी को थप्पड़ मारा, तो क्या उसकी सजा उसके परिवार के किसी अन्य व्यक्ति को या किसी उसके दोस्त को, किसी को होती है क्या? कानून जो है वो ये कहता है कि जिसने अपराध किया है दोषी वही है और सजा भी उसी को होगी। तो आप घर तोड़ रहे हैं, मकान तोड़ रहे हैं, दुकान तोड़ रहे हैं, उन लोगों का, परिवार के उन लोगों का अपराध क्या है? कुछ नहीं। पर तुम्हारी नजर में, क्योंकि तुम्हारी गंदी घिनौनी, यानी BJP की गंदी और घिनौनी जो राजनीति है वो हिंदू मुस्लिम के अलावा और कुछ नहीं है। सो मुसलमानों पर जैसा चाहो अत्याचार कर लो। और सबसे ज्यादा दिक्कत बात यह है कि ये जो अधिकारी हैं, जो एग्जीक्यूटिव इंजीनियर हैं, असिस्टेंट इंजीनियर हैं, जेई हैं और जो अधिकारी हैं, ये सारे के सारे लोग जो इस बुलडोजर संस्कृति में बहुत बुरी तरह से तल्लीन हो चुके हैं, उसमें लीन हो चुके हैं, और वो इसको जो प्रीफर कर रहे हैं, वो जो घरों को तोड़ रहे हैं, इनको क्या अधिकार है? और इनको जरा से भी ये शर्म नहीं आई कि जिस दिन ये सरकार बदलेगी, मैं लिख के दे रहा हूं, दावे के साथ लिख के दे रहा हूं, जिस दिन yogi सरकार बदलेगी, भाजपा सरकार बदलेगी, वो तमाम अधिकारी चाहे जो भी हों, जिस जगह भी हों, चाहे वो अलीगढ़ में हो, चाहे वो बहराइच में हो, चाहे वो इलाहाबाद में हो, चाहे वो लखनऊ में हो, वो कहीं भी हो, उनमें से कोई अधिकारी बचेगा नहीं। मैं बहुत सिंपल सा बता दे रहा हूं, उनको अपने इस किए की सजा मिलेगी जरूर, उन्हें बख्शा नहीं जाएगा। और वैसे भी जो ये घरों को तोड़ने वाली बात है, बुलडोजर चलाने वाली बात है, अगर आप कहते हो कि अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन है, तो ये अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन अगर हुआ तो उसको होने देने के लिए जिम्मेदार अधिकारी हैं। तब वो अधिकारी क्या कर रहे थे? क्या उन अधिकारियों को जिन्होंने ये अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन होने दिया और जिनकी जिम्मेदारी थी कि अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन ना हो, कानून के तहत सब कुछ हो, क्या उन्हें कोई सजा मिली? क्या उन्हें कोई सजा दी गई? क्या वो अपराधी घोषित किए गए? क्या उनके खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई हुई? नहीं।
इसलिए ये केवल अपराध नहीं है, कानून के अनुसार गलत नहीं है, बल्कि ये गुंडागर्दी है।
लेकिन सर जो एक कमेंट आया सुप्रीम कोर्ट का कि आप रिस्क लेना चाहें तो ले सकते हैं, आपकी मर्जी, इस, ये कितना गंभीर कमेंट लगता है या फिर?
नहीं, देखिए मैं ये बात बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट को ये कमेंट करने की, ये सब सारी चीजों का इनका कोई मतलब नहीं है।
हम्म हम्म
सुप्रीम कोर्ट ने पहले भी कितने कमेंट किए हैं, पर जो कमेंट सुप्रीम कोर्ट करती है क्या उसके आदेश उसी तरह से आते हैं क्या?
हम्म हम्म
नहीं आते ना। क्या आप वहां बैठ के किसी को धमका रहे हो ना? ये आपका काम थोड़ा ही है भाई।
हम्म
भाई आपका काम है, आपके सामने मुकदमा आया है, आप उस मुकदमे को ऑन मेरिट डिसाइड करो। आप अगर उसमें जो गलत है तो जिसने गलत किया है उसके खिलाफ लीगल एक्शन लो जो आपके अधिकार क्षेत्र में है।
हम्म हम्म
ये सब कमेंट करने की के बड़ा सीरियस हो सकता है या गंभीर हो सकता है, इसके परिणाम ऐसे हो सकते हैं, मैं नहीं समझता कि सुप्रीम कोर्ट को इस तरह की कमेंट करने की कोई जरूरत है। ये तो आ, जैसे आजकल नेतागिर्दी हो रही है ना, वो जबरदस्ती अच्छा ऐसा मैं देख लूंगा तुझे, जान से मार दूंगा अगर ऐसे हुआ तो।
हम्म हम्म
मतलब ये जो चीजें हो रही हैं यार, ये सुप्रीम कोर्ट का तरीका नहीं है।
हम्म
आपका तरीका है ऑन मेरिट देखिए, जो सही है वो कीजिए, बात खत्म।
हम्म
कमेंट की क्या जरूरत है? क्योंकि मैं पिछले कई बार से देख रहा हूं, कमेंट तो बड़े बढ़िया आते हैं, कमेंट तो आते हैं कि इसके खिलाफ तो कोई मुकदमा नहीं बनता, लेकिन उसको फिर बेल भी नहीं मिलती।
हम्म हम्म हम्म
सुप्रीम कोर्ट ही कहती है, सुप्रीम कोर्ट के जज ही कमेंट करते हैं कि इसके खिलाफ तो कोई केस तो बनता नहीं है, फिर सुप्रीम कोर्ट उन्हें बेल को नहीं देती।
लेकिन तमाम चीज़ों के बावजूद कि बुलडोजर एक्शन पे पहले भी सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगाई, फिर भी ऐसे yogi प्रशासन या yogi सरकार इस तरीके के निर्णय कैसे ले लेती है, रिस्क कैसे ले लेती है?
देखिए ये निर्णय इसलिए ले ली जाते हैं कि सरकार को मालूम है कि कोर्ट में भी उनके खिलाफ कुछ होने वाला नहीं है।
हम्म
मैं एक उदाहरण से आपको बताऊंगा, इससे आप समझने की कोशिश करें सारी चीजों को, बल्कि दो उदाहरण दूंगा।
हम्म
बहुत बहुत मजेदार बात हो गई अभी, बहुत बढ़िया जो हमारे सीजेआई वर्तमान में है, उन्होंने जो कमेंट किया भगवान की शरण में जाने का, ठीक है ना, भगवान की शरण में जाके फैसले देने का।
हम्म हम्म
अब दो दो चीज से समझो आप। अभी हरियाणा में चुनाव हुए, राम रहीम को जो है पैरोल मिल गई।
हम्म
इलेक्शन कमीशन से पूछा गया, इलेक्शन कमीशन ने कहा मुझे कोई ऐतराज नहीं है। अब दूसरा, अब ये बताओ कि इलेक्शन कमीशन कौन होता है भाई इस मामले में, पैरोल वाले में कहने वाला? इलेक्शन कमीशन का क्या लेना देना है? और इलेक्शन कमीशन ने कहा कि मुझे कोई लेना देना नहीं है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, तो हाई कोर्ट ने बेल कर दी। और बेल किस समय हुई है? जिस समय हरियाणा में चुनाव हो रहे हैं। और जिस व्यक्ति को बेल मिली है या पैरोल मिली है, जिसको पैरोल मिली है, वो पैरोल पर आकर क्या कर रहा है? BJP को वोट दो अपने समर्थकों से। तो आपको नहीं समझ में आ रहा कि सरकार, अदालत और जो राम रहीम और ये जो सब लोग इलेक्शन कमीशन, ये सारे के सारे मिले हुए हैं।
और अब आप ठीक इसी तरह से समझो कि बाबरी मस्जिद के ऊपर जो भी चीफ जस्टिस साहब ने अपने गांव गए और वहां कहा कि भाई जब ये फैसला जो मुझे करना था तो मैं आ, मैंने जो है भगवान के हक में या आ, उसकी शरण में जाके जो है आ, मांगा और जैसा उन्होंने मुझे कहा मैंने उस तरह का फैसला कर दिया। मतलब भगवान भरोसे। अरे आपको भगवान भरोसे नहीं, संविधान के अनुसार आपको काम करना है। और सारी दुनिया जानती है कि सुप्रीम कोर्ट ने इससे घटिया फैसला जो बाबरी मस्जिद का दिया, कोई इससे घटिया फैसला नहीं हो सकता और इससे बड़ा अन्याय नहीं हो सकता जो सुप्रीम कोर्ट ने बाबरी मस्जिद वाले में दिया। तो क्या आपको समझ में नहीं आता तय क्या करना था सुप्रीम कोर्ट को? उसमें सुप्रीम कोर्ट को यह तय करना था कि ये जमीन जो है इसका मालिक कौन है, और उसके अलावा कुछ उसको तय नहीं करना था। हाई कोर्ट ने तय कर दिया, फिर आपके यहां सुप्रीम कोर्ट में आए और आप कह रहे हैं, और आपने जो है वो जगह उन लोगों के लिए दे दी जिसके विषय में खुद सुप्रीम कोर्ट अपने उसमें कह रहा है कि बाबरी मस्जिद को गिराना एक अपराध था, एक अपराध, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि न तो वहां रामलला की कोई मूर्ति थी, न कोई पूजा हुई, न कोई मंदिर गिराया गया, वहां मस्जिद थी और मस्जिद को गिराया गया। बावजूद उसके आप जो है वो फैसला जो है उनके हक में दे रहे हो। तो समझ में नहीं आता कि कौन कौन कहां कहां कैसे कैसे मिला हुआ है, और समझ में नहीं आता इन सब चीजों का क्या लोग अपना वो लेंगे, इसका क्या अर्थ लगाएं कि जब चीफ जस्टिस के घर पर गणेश पूजा हो रही है और प्रधानमंत्री पूज जाते हैं और प्रधानमंत्री उस पूजा में शामिल होते हैं, लोग क्या माने इसको? और जो फैसले आ रहे हैं उसके बाद उन फैसले और उससे पहले जो फैसले आ रहे हैं उसके विषय में क्या कहें, क्या माने लोग? तो साफ जाहिर है कि इस देश में एक भयानक, एक भयानक, एक ऐसा जो है कोकस बन गया है, ऐसे लोगों का एक मतलब ग्रुप बन गया है जो सारे के सारे धर्म के नाम पे इकट्ठे हैं। वो सारे के सारे, सरकार भी मिली हुई है, अदालत भी मिली हुई है, मीडिया भी मिला हुआ है, प्रशासनिक अधिकारी जो है जिसे ब्यूरोक्रेट्स कहते हैं वो मिले हुए हैं, और साथ में जो टॉप के पूंजीपति है वो मिले हुए हैं। ये पांचों के पांचे आपस में मिले हुए हैं और ये अपने हिसाब से सारे फैसले करते थे। इनके विरोध में कुछ नहीं होता, बाकी सबके विरोध में सब होते रहते हैं।
हम्म, लेकिन सर जो इस बहराइच का मुद्दा है उसमें फिलहाल जो एक एंगल निकल करके आ रहा था शुरू शुरू में कि BJP एक एक संगठन, एक समुदाय के विशेष लोगों ने सब कुछ मरवाया, सब लोगों को पथराव किया, सब चीज़ें, लेकिन वो सारी चीज़ें उल्टी हो रही हैं अब। देखी जा रही है कि इसमें नया मोड़ ले रहा है सारी।
नहीं, नया मोड़ क्या, हकीकत, अब हकीकत धीरे धीरे सामने आ रही है।
हम्म।
और हकीकत क्या है? एक हकीकत तो आप उससे देख सकते हैं जो सर्वेश्वर सिंह है विधायक, जिस विधायक ने BJP के साथ छह या सात कार्यकर्ताओं के खिलाफ एफआईआर कराई है, जिसके, जिसका कहना यह है कि जो गोली भी चली उसकी गाड़ी पर, उसका बच्चा भी, लड़का भी मरते मरते बच गया है, नहीं है ये भी स्थिति।
हम्म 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 हम्म।
एक तो वो है,
लेकिन बाद में उन्होंने मुकर गए, कह रहे हैं कि ये इस तरीके से जब जांच होगी, जब फाइनल होगा, तभी हम कह सकते हैं कि BJP के लोग हैं। हम्म
लेकिन आप जो कह रहे हैं नगर अध्यक्ष जो है उसका तो नाम आप बहुत स्पष्ट रूप से ले रहे हैं।
हम्म हम्म
जो श्रीवास्तव है नगर अध्यक्ष, उसका तो कह रहे हैं अब वो BJP उसका युवा मोर्चा का उसका नगर अध्यक्ष है। तो कौन लोग हैं? वही लोग हैं। अब चाहे कितने घुमाने की कोशिश करो या कुछ करो, एक तो यह है कि, और दूसरी जो सबसे बड़ी खतरनाक जो स्थिति सामने आ रही है वो वो आ रही है जो दैनिक भास्कर के लोग, लोगों ने, पत्रकारों ने एक स्टिंग ऑपरेशन किया है, उन्होंने जो रिसर्च की है और उसके बाद जो सामने आ रही है कि जो दो लोग कह रहे हैं कि पुलिस ने हमें दो घंटे का टाइम दिया था, ये तो थोड़ी सी गड़बड़ हो गई, नहीं तो पूरे महाराजगंज को खत्म कर देते हैं।
हम्म हम्म
यही कहा उनका, यही स्टेटमेंट है। तो बात यह है, अगर पुलिस दो घंटे का समय दे रही है तो पुलिस बिना सरकार की मर्जी के, बिना सरकार की सहमति के, बिना सरकार के आदेश के, सही बात है कि वो आदेश लिखित में नहीं होगा, वो आदेश ओरली होगा, मुंह जबानी ही होगा, लिखित में नहीं होगा, लेकिन बिना सरकार की मर्जी और बिना सरकार के आदेश के पुलिस ऐसा नहीं कह सकती। और पुलिस अगर ये कह रही है तो पुलिस के खिलाफ, उस अधिकारी के खिलाफ जिसने इस तरह की बात कही है, जिसने दो घंटे का समय दिया था, उनके खिलाफ भी बाकायदा एफआईआर होनी चाहिए और कड़ी से कड़ी कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। और उस पुलिस अधिकारी को बताना चाहिए कि किस आ, सरकार के किस व्यक्ति ने, कौन था वो, क्या वो कोई मंत्री था, गृह मंत्री था या स्वयं मुख्यमंत्री था, किसने ये आदेश दिया उसको कि होने देना जो भी कुछ है और दो घंटे का समय दिया जाए, तो दो घंटे का समय दें, यह है। लेकिन एक बात बिल्कुल साफ है, उस समय भी जो लोग मान रहे थे और अब भी जो लोग मान रहे हैं, ये बात तो बिल्कुल स्पष्ट हो गई कि दंगा कराने के लिए जिम्मेदार केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी की उत्तर प्रदेश की सरकार ही जिम्मेदार है। जो भी बहराइच में हुआ उसके लिए पूरी तरह से वो जिम्मेदार है। और उनका जो साफ है कि जहां भी मौका लगे मुसलमानों का कत्लेआम कर दो, दलितों का कत्लेआम कर दो, यही उनकी नीति है।
तो उन, उन्हें बताया जा रहा है कि नशे में थे, इसमें दो लोग जो थे प्रेम कुमार मिश्रा, सबूरी मिश्रा, उन दोनों के खिलाफ कार्रवाई भी कर दी है, एफ आई आर भी हो गई है, गिरफ्तार।
यही नहीं, उन दोनों के खिलाफ कार्रवाई क्यों करी है?
हाँ।
नहीं, उन दोनों के खिलाफ कार्रवाई क्यों करी है?
हम्म
उनके साथ साथ उन लोगों के भी खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए ना, जो लोग दो घंटे का समय दे रहे थे।
हम्म
और जिनके कहने पर यह दो घंटे का समय पुलिस दे रही थी उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। तो आप केवल एक पत्ते को पकड़ रहे हो, जो जड़ है, जो पेड़ है इस बुराई की, इस गंदगी की, इस घिनौने अपराध की जो जड़ है, उससे क्यों नहीं पकड़ लो आप?
लेकिन उसे
अगर यह बात मुख्यमंत्री के द्वारा कही गई पुलिस को, तो मुख्यमंत्री को गिरफ्तार क्यों नहीं किया जाना चाहिए? yogi को क्यों छोड़ देना चाहिए? या किसी मंत्री ने कही, yogi के ने, गृह मंत्री ने कही, किसने कही, या यहां से केंद्र से किसी मंत्री ने कही क्या? आ, उसने कही क्या? जो amit shah है उसने कही क्या? किसी ने भी कही, उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। इससे क्या होता? ये तो सारे के सारे प्यादे हैं, प्यादों का क्या लेना देना है? असली तो वो है वो दिमाग, जो दिमाग इस गंदगी को फैलाने के लिए जिम्मेदार है, इस कत्लेआम को, इस अत्याचार को, इस आगजनी को, इस बर्बादी को करने के लिए जिम्मेदार असली तो वो है, उसके खिलाफ क्या कार्रवाई? इनकी ये तो कीड़े मकोड़े, इनके खिलाफ क्या कार्रवाई करनी है?
लेकिन अब शुरू कर दी गई है कार्रवाई। ये कहा जा रहा है मदरसों पे अब देखा जाएगा फंडिंग कौन होती है, मदरसों पे रोक लगाई जाएगी, सारी चीजें कही जा रही है वहाँ।
अरे मदरसों पे नहीं, ये BJP के लोगों को फंडिंग कहां से हो रही है? ये कहां से पैसा सरकार का लूट रहे हैं, कितना पैसा लूट रहे हैं? असली इस पे जांच पड़ताल करो। पर आज तुम हो सरकार में बैठे, तुम नहीं कर सकते, लेकिन कभी वक्त आया और सरकार में आने का अच्छे लोगों को मौका मिला और यह अच्छी सरकार आई, तब तुम्हारी ये सारी की सारी जो तुमने गंदगी फैलाई, तुमने कहां कहां से तुम्हें फंडिंग होती थी, कहां कहां से तुमने पैसा लूटा, सरकार के किन किन प्रोजेक्ट का पैसा तुमने इधर उधर लगाया, तब पता लगेगी ना। अभी तो तुम कहते हो मदरसों की फंडिंग तो तुम्हें याद आती है, जो चाइना से फंडिंग लेते हो, विवेकानंद फाउंडेशन जो तुमने चला रखी है, उसकी जो फंडिंग आती है उस पर कोई कार्रवाई नहीं है ना, उन पर कोई कार्रवाई नहीं है ना।
नहीं, बहराइच में इस तरीके से मदरसों पे चार सौ पंचानवे या जितने भी मदरसे हैं कह रहे हैं कि उनकी सबकी जांच होगी, विदेशी फंडिंग कहाँ से आई, ये सब इन इनसे लिंक किया जा रहा है इन चीज़ों को। ये हिं, जो हिंसा हुई।
देखिए, ये सारी की सारी इस पूरे मामले को डाइवर्ट करने की कोशिश है। अब क्योंकि इन खुलासे के बाद ये जो दोनों लड़के गिरफ्तार किए गए हैं, जिन्होंने खुलासा किया कि दो घंटे का टाइम पुलिस ने दिया था, इस खुलासे के बाद सरकार जिस तरह से पूरी तरह से घेरे में आ गई है और जिस तरह से yogi सरकार और yogi पर सीधे उंगली उठने लगी है, इस सबको डाइवर्ट करने के लिए मदरसों की बात कर रहे हैं। समझे ना जी? तुम सात साल से आठ साल से सरकार में बैठे हो, अब जाके तुम मदरसों की जो वो करा रहे हो, ये तो तुम पहले से भी करा सकते थे। पर जब ये सब चीज होती है तो तुम डाइवर्ट करते हो कि इन्हीं पे करो, यानी कि आज तुम्हारे हाथ में सत्ता है और तुम खुलकर गुंडागर्दी चला रहे हो, मतलब इसमें कोई शक अब रहा नहीं है। और अपनी इस गुंडागर्दी के तहत दंगा भी तुम ही कराते हो, मारते भी तुम ही हो, मरवाते भी तुम ही हो, पुलिस को चुप रहने की आदेश भी तुम ही देते हो, और फिर जिनको मारा जाता है, जिनके खिलाफ होती है, वो मुसलमान ही हैं। उन्हीं मुसलमानों के खिलाफ फिर आप तो मुकदमे भी करते हो, उनका भी एनकाउंटर भी करते हो, उनके मदरसों की भी जांच करते हो। ये कौन सा न्याय है भाई?
लेकिन एनकाउंटर सर जो किया, गोली मारी, वो तो अपनी सुरक्षा के लिए पुलिस ने किया, ये बताया गया। और उसके बाद हम्म।
अरे हमें मालूम है कैसी सुरक्षा पुलिस करती है, कैसे एनकाउंटर पुलिस करती है, हमें मालूम है। और हमें नहीं, सुप्रीम कोर्ट को, हाई कोर्ट को, सबको मालूम है। हजारों की संख्या में एनकाउंटरों के खिलाफ जो है मुकदमे सुप्रीम कोर्ट में और हाई कोर्ट में पड़े। हमारी छोड़ो, सुप्रीम कोर्ट के जजेस का कमेंट देखो किस, और साफ उसमें कहते हैं वो कि फर्जी एनकाउंटर किए जा रहे हैं, एनकाउंटर, फर्जी एनकाउंटर किए जा रहे हैं। ये कस्टोडियल जो डेथ होती है, थानों में जो मौत होती है, ये कैसे वाजिब है भाई? कोई आदमी ठीक ठाक तुम उसे गिरफ्तार करके लाते हो, ठीक ठाक आदमी मर जाता थाने में, मतलब इतना डर लगता उस थाने से, उसका हार्ट अटैक हो जाता, हार्ट फेल हो जाता। नहीं ना, उसकी पिटाई होती है, उसका मारा जाता है, और हजारों की संख्या में यह हर साल होता है। कैसे हो जाते हैं एनकाउंटर? सबको मालूम है कि एनकाउंटर किस तरह से किए जाते हैं, किसके कहने पे किए जाते हैं।
अब क्या लग रहा है कि अब न्याय जो मिल पाएगा, जो असली जो पीड़ित है उनको न्याय मिलेगा या गुनहगार? क्योंकि पीड़ित पक्ष भी इससे खुश नहीं है कि गोली मारी गई पैर में।
देखिए, न्याय किसी को नहीं मिलता।
हम्म।
अब मुझे एक बात बताइए, आपने उसको देखा है जो वो लड़का मरा, जो लड़का ऊपर जाके झंडा जो लगा रहा था और जिसने झंडा फाड़ा था, उसके बाप का देखा आपने वीडियो जो आ रहा है, वो जिस तरह से कह रहा है उसका बाप, और साफ समझ में आ रहा है कि वो नीचे को जब यूं करके देख रहा, जब वो बोला और उसके बाद नीचे को, तो वो सुनाई आ रही है साफ उस वीडियो में कि कोई है वो बता रहा उसे कि ऐसे नहीं ऐसे बोल।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो गरीब आदमी है और मरता गरीब ही है, चाहे जो भी हो, जो भी हो मरता गरीब ही है, चाहे इधर से हो उधर से हो, मरता वही है।
हम्म।
सो न्याय, न्याय व्याय यहां किसी को नहीं मिलता। आप इस भूल में, लोग इस भूल में नहीं रहने चाहिए। इस देश के लोगों को कोई भी है किसी भी तरह का भ्रम नहीं पाल लेना चाहिए, किसी भुलावे में नहीं रहना चाहिए कि इस देश में उन्हें न्याय मिलेगा, कोई सरकार उन्हें न्याय देगी, कोई अदालत उन्हें न्याय देगी। ना सरकार द्वारा ना अदालत द्वारा कोई न्याय आपको कुछ नहीं मिलेगा इस देश में। यहां तो सरकार में अगर गुंडे बैठ गए तो गुंडागर्दी चलेगी, और जब तक वो गुंडे बैठे रहेंगे तब तक गुंडागर्दी चलेगी। और भैया, जब बाबरी मस्जिद वाले में फैसला आया, जिनका कुछ नहीं था उनको जगह दे दी, तो मैं उसके विषय में मैंने एक ये बात कही थी कि भाई बाबरी मस्जिद वाला फैसला एक ऐसा हुआ कि चार गुंडे मेरे घर पे आके उन्होंने जो है कब्जा कर लिया, मैं गया अदालत में कि साहब ये गुंडों ने मेरे घर पे कब्जा कर लिया, देखो मेरे ये रे कागज, मैं इतने समय से ले रहा हूं, यहां से मैंने खरीदा, ये मेरी सेल डीड है, ये सारा सब कुछ मेरे पेपर हैं, ये मेरे बिजली का कनेक्शन है, ये मेरा फोन का है, ये मेरा उसका गैस का कनेक्शन है, सारे सब कुछ है। तो अदालत ने कहा भाई बिल्कुल ठीक बात है, तेरा ही है घर, कागज भी तेरी मान लिया, पर भाई इन गुंडों से तो जान बचानी है, तू इन्हें दे दे, तुझे कहीं और दे देंगे। तो बाबरी मस्जिद वाला तो फैसला यही था, उनको दे दी गई जिनका कुछ नहीं था, और जिनकी थी जमीन उन्हें कहीं बाहर जाके जो कहीं ना पांच बीघा या पांच एकड़ जो भी देनी है वो जगह दे दो, जो भी आज तक मिली नहीं मिली, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो ये जो स्थिति है, न्याय नहीं मिलेगा, इस भ्रम में मत रहो। किसी को यह भ्रम नहीं पालना चाहिए कि तुम न्याय मिलेगा, किसी कीमत पर न्याय नहीं मिलेगा।
लेकिन सर आप भी वकील हैं, कहीं ना कहीं कानून पे तो विश्वास करना पड़ेगा या कोई चीज पर जिसकी वजह से न्याय की उम्मीद तो रखनी पड़ेगी ना।
भाई न्याय की उम्मीद रखते हैं, कानून पर विश्वास रखते हैं, कानून पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं, जजों से भी कानून में ही बात करते हैं, पर बावजूद उसके हकीकत जो है, मैं तो वो हकीकत बता रहा हूं, न्याय वह कहीं किसी को कुछ नहीं मिलता।
हम्म। हम्म। हम्म।
मुझे बता दे कोई आदमी किसी को न्याय हो, फैसला हो सकता है किसी के पक्ष में हो गया हो फैसला, और वो फैसला भी इतने समय बाद अगर हो तो होने ना होने का कोई मतलब नहीं।
कुछ लोगों को सपा नेता हो या कुछ लोगों को रोका जा रहा है उस जगह पे जाने के लिए, क्या लगता है इस पे राजनीति भी शुरू हो गई है, ये राजनीति कैसे?
नहीं, राजनीति ये तो सब कुछ राजनीति है ये।
हम्म।
भाई सरकार में रह के जो लोग गुंडागर्दी कर रहे हैं, जो ये सारी वारदात करवाने, क्या ये राजनीति नहीं है क्या? क्या ये राजनीतिक उद्देश्य के लिए नहीं है? हिंदू मुस्लिम का जो झगड़ा करा रहे हैं, क्या वो राजनीतिक उद्देश्य के लिए नहीं है? और जिस तरह की अगर आप मानिए कि जो वो बता रहे हैं बात कि पुलिस के द्वारा दो घंटे की छूट दी गई, अगर उस तरह से वो सारा प्लान उनका पूरा अमल में आ जाता तो इसका उस हिसाब से तो पूरा महाराजगंज जला के राख कर दिया जाता, खत्म कर दिया जाता, कितने लोग मारे जाते, क्या होता, क्या है, इससे घिनौनी राजनीति क्या होगी? और जो लोग वहां जा रहे हैं, इस देश में हर नागरिक को यह अधिकार है कहीं भी जा सके, और अगर इस तरह की वारदात होती है तो लोगों से मिलने, उनके प्रति संवेदना व्यक्त करने, उनके दुख में शामिल होने, या उनको अगर किसी तरह की कोई मदद की जरूरत हो कानूनी या किसी भी तरह की, उसको देने के लिए अगर कोई लोग जा रहे हैं तो उन्हें सरकार रोक क्यों रही है? सरकार को डर किस बात का है? भाई तुम्हारे पास तो सब कुछ है, सारी ताकत है तुम्हारे पास, तो तुम डर किस बात का है? अगर तुम डरने की, अगर तुम डर रहे हो, और ऐसा ही होता रहा, केवल आज ही यहां की बात नहीं, बहराइच की बात नहीं, हर जगह की यह बात है कि कोई भी नेता अगर वहां जाना चाहता, और तो और akhilesh yadav जी वहां जाना चाहते थे, जयप्रकाश नारायण जी की मूर्ति पर जाना चाहते थे, वहां उन्हें जो श्रद्धांजलि अर्पित करना चाहता है, वहां जाने से रोक रहे। अब इससे ज्यादा क्या होगा? मतलब एक नेता अगर एक नेता के उस पर फूल माला चढ़ाने जा रहे हैं उनके दिवस पर, आप उन्हें रोक रहे हो, तुम्हें क्या दिक्कत हो रही भाई? इससे
akhilesh yadav ने ट्वीट किया समाजवादी पार्टी ने, तो उनको बता दिया गया डीएनए ही हिंदू विरोधी है, परिवार ही। इस पे हम्म।
अरे कुछ भी देखिए, वो जो लोग हैं, जो लोग केंद्रीय मंत्री, काहे के मंत्री हैं ये सब, ये जो लोग हैं जो सब इस हिंसा के लिए जिम्मेदार हैं, सारे के सारे लोग इनकी आज सत्ता में हैं, जो मन में आए कह दो।
केंद्रीय मंत्री कह रहे हैं।
akhilesh yadav हिंदू विरोधी कहां से हो गए? कहां से हिंदू विरोधी akhilesh yadav? क्या कहा है हिंदू विरोधी में? हिंदू नहीं है क्या? akhilesh yadav खुद हिंदू नहीं है क्या? हिंदू विरोधी जिसको चाहो मुंह पे लग रहा कि हिंदू विरोधी, हिंदू विरोधी। अबे तुम चंद लोग हो जिन्होंने गुंडागर्दी कर रखी है इस देश में, फैला रखी है।
सर एक अंतिम सवाल ये है कि क्या यूपी में जिस तरीके से जिस yogi राज में कहा जाता है कि अपराध मुक्त है, दंगा मुक्त है प्रदेश, आज क्राइम की स्थिति पे क्या कहेंगे? क्राइम क्या सही में मुक्त है या फिर क्राइम हो रहे हैं तेजी से?
सरकार क्राइम करा रही है और इससे घिनौना और रूप क्या होगा?
हाँ।
कैसा होता क्राइम मुक्त, जहां कहीं भी किसी भी तरह से कोई क्राइम ना हो। पर अगर आप बहराइच को देखो और उन दो लड़कों की जिनको अभी अरेस्ट किया गया, जिनके खिलाफ की आप बात कर रहे हो, उनका जो पूरा देखो कि पुलिस ने दो घंटे की छूट दे रखी थी, तो ये क्या है? ये सरकार क्राइम नहीं करवा रही? सरकार जो है क्या हत्या नहीं, हत्या नहीं करवा रही है? अदालत परिसर में हत्या हो रही है, हॉस्पिटल में हत्या हो रही है, न्यायिक सुरक्षा में हत्या हो रही है। हो रही नहीं हो रही? आपने कहने को दे रखे इतने बड़े हथियारों की सुरक्षा दे रखी, उन्हीं सुरक्षा बलों के बीच में जो है दो तीन गुंडे आते हैं और फटाफट मार देते हैं उनको। हो रही नहीं हो रहा? सब जगह। तो सरकार जिसको बात करिए, सरकार उनको गुंडे कहती है जो सरकार के नहीं है। अब जब सरकार ही सब कुछ कर रही है, इतने जघन्य अपराध जब सरकार खुद कर रही है, तो आप कैसे कहोगे सरकार में? मैं समझता हूं ये तो और पुरानी स्थिति से भी बहुत ही गंभीर, बड़ी भयानक स्थिति है। अब सब पे आरोप नहीं लग रहे, कनाडा आरोप लगा रहा बिश्नोई पे, तो बिश्नोई बैठा है अहमदाबाद में, तुम्हारे सुरक्षा में, तुम्हारे अंडर में, तुम्हारे कंट्रोल में है, और वहां से वो वहां तक करवा रहा, कनाडा तक अपराध करवा रहा, वो बंबई में जाके कत्लेआम करवा रहा। कैसे कैसे आदेश दे दे रहा? क्या वो फोन पे आदेश दे रहा है? कहां से फोन आ रहे हैं? क्या वो किसी व्यक्ति को बुला के दे रहा? तो व्यक्ति कैसे पहुंचा रहे हैं उसके पास? कौन है इसके लिए जिम्मेदार? ये सब कुछ इन्हीं के द्वारा कराया जा रहा। और जब पुलिस इन्वेस्टिगेशन करने के लिए परमिशन मांग रही तो गृह मंत्री amit shah परमिशन नहीं दे रहे बिश्नोई से मिलने के लिए, तो कौन है इस सबके पीछे? तो सबको समझ में नहीं आ रहा क्या? सबको समझ में आ रहा है, अदालत को समझ में आ रहा है, नेताओं को समझ में आ रहा है, आम पब्लिक को समझ में आ रहा है, पुलिस प्रशासन को समझ में आ रहा है कि इस सारी गुंडागर्दी के लिए, इस तमाम हत्याओं के लिए, इस तमाम ये जो अपराध हो रहे हैं, इसके लिए जिम्मेदार कौन है? हर कोई जानता भाई, कोई छुपी हुई बात थोड़ी है।
हर कोई समझ रहा है। तो गुंडागर्दी या जो आप कह रहे हो कि कानून का राज है, कानून का राज नहीं है, चंद सर फिरे गुंडों का राज है, जो धर्म के आधार पर गुंडागर्दी कर रहे हैं। और एक समुदाय विशेष, या यूं कहो कि मुस्लिम समाज, दलित समाज और ओबीसी के लोगों के खिलाफ गुंडागर्दी कर रहे हैं।
तो सोल्यूशन क्या है सर, अंतिम रूप से लोगों के लिए क्या मैसेज है?
कोई बहुत सिंपल सा मैसेज लोगों के लिए, जब तक आप BJP सरकार को, Modi yogi सरकार को केंद्र और राज्य से पूरी तरह से उखाड़ कर नहीं फेंकोगे, इस देश के हालात बदलने वाले नहीं हैं।
हम्म हम्म हम्म
आज हम उस स्थिति में पहुंच चुके हैं। मैं बार-बार यह बात कह रहा हूं, इस बात को समझो। आज देश उस स्थिति में पहुंच चुका है जहां सड़क पर जन आंदोलन चलाए बिना किसी भी सूरत में अब देश के हालात बदलेंगे नहीं। जिस तरह के हालात हो चुके हैं, जिस तरह की BJP की सरकारी स्तर पर गुंडागर्दी चल रही है, जिस तरह की इलेक्शन कमीशन के माध्यम से और सरकार के साथ मिलकर BJP को या Modi को जिताने के लिए जितनी कार्रवाई की जा रही है, देश के लोकतंत्र संविधान को जिस तरह से पैरों तले कुचला जा रहा है, उसकी हत्या की जा रही है, जब तक इलेक्शन कमीशन को, Modi सरकार को, yogi सरकार को सड़क पर आकर आंदोलन कर कर जड़ से उखाड़ कर नहीं फेंक दोगे, इस देश के हालात बदलेंगे नहीं। यह है मेरा मैसेज। और सड़क पे आना पड़ेगा, जितनी जल्दी आ जाओगे उतना बढ़िया। एक दिन तो लड़ना ही पड़ेगा, एक दिन, चाहे आज लड़ो, कल लड़ो या परसों लड़ो, लड़ना पड़ेगा इस देश के लोगों को। जितनी जल्दी लड़ लोगे उतना कम नुकसान होगा, जितनी देर में लड़ोगे उतनी ही तबाही ज्यादा होगी।
संविधान के हिसाब से, संविधान के दायरे में ही तो आदमी लड़ेगा।
मैं तो संविधान के दायरे में ही कह रहा हूं, मैं कब कह रहा हूं, मैं किसी से ये थोड़ी कह रहा हूं कि मतलब कानून के विरुद्ध में होके या गैर कानूनी तरीके से, संवैधानिक तरीके से, लोकतांत्रिक तरीके से सड़क पर आकर आंदोलन करना पड़ेगा, संघर्ष करना पड़ेगा, जैसे किसानों ने किया, जैसे सीएनआरसी के दौरान मुस्लिम समाज ने किया, मुस्लिम महिलाओं ने, बहन बेटियों ने किया, इस तरह से करना पड़ेगा।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सर हमसे बात करने के लिए। आप भी अपने इस बहराइच मुद्दे पर अपनी राय रखिए और कमेंट करके बताइए आप क्या चाहते हैं, क्या सवाल उठ रहे हैं, उन पर आपका क्या कहना है। देखते रहिए Forum4, नमस्कार।
खबरों में बने रहने के लिए Forum4 को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएँ।